ये लेवल सिर्फ आप और मैं ही नहीं वॉच कर रहे हैं, पूरा मार्केट ये लेवल वॉच कर रहा है। अगर मार्केट ये लेवल वॉच नहीं करता तो प्राइस उस लेवल को रिस्पेक्ट ही नहीं करता, लेकिन प्राइस रिस्पेक्ट करता है, इसका मतलब क्या है, पूरा मार्केट इस लेवल को वॉच कर रहा है। मेरे पीछे आपको nifty का नियर मंथ फ्यूचर का चार्ट दिखेगा। फ्राइडे का जो ट्रेड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और ऐसे मैं क्यों कहता हूं, क्योंकि लास्ट इससे पहले वाला जो वीडियो था उसमें मैंने आपसे एक लेवल के बारे में डिस्कस किया था, वो थाउजेंड सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड का लेवल nifty के लिए। और फ्राइडे के दिन मार्केट में जो गिरावट हमें देखने को मिली, मार्केट सेवेंटी यानी nifty 17,500 के आसपास वाला लो करने के बाद में बाउंस बैक भी दिया, और बाउंस बैक में 17,617 का लेवल, यानी वो जो 17,600 का जो लेवल है, ये जो रेड कलर का यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन आपको जो दिख रहा है चार्ट पे, इसके फिर से ऊपर आ गया। अब इसका सीधा मतलब क्या है कि ये लेवल सिर्फ आप और मैं ही नहीं वॉच कर रहे हैं, पूरा मार्केट ये लेवल वॉच कर रहा है, है ना। अगर मार्केट ये लेवल वॉच नहीं करता तो प्राइस उस लेवल को रिस्पेक्ट ही नहीं करता, लेकिन प्राइस रिस्पेक्ट करता है, इसका मतलब क्या है, पूरा मार्केट इस लेवल को वॉच कर रहा है। तो 17,000 नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट वीक में जैसे हम जाएंगे तो ये तीनों जो सपोर्ट लेवल्स जो यहाँ पे मैंने लिख दिए हैं, ये तीनों इंपॉर्टेंट प्ले रोल प्ले करेंगे। बेसिकली नजदीक नजदीक है, 100 पॉइंट में तीन लेवल्स हैं, 17,605 से लेके 17,502 जो रिसेंट लो है, ये पूरा सपोर्ट बैंड के तौर पे काम करेगा। ठीक है, तो जब तक ये लेवल रिस्पेक्ट होता है, जब तक ये सपोर्ट रिस्पेक्ट होता है, तब तक चिंता वाली बात है नहीं। अब एक चीज ध्यान में रखिए, तीन इंपॉर्टेंट चीजें। पहली बात ये है कि नेक्स्ट वीक जो है वो ट्रंकेटेड वीक है, यानी छोटा हफ्ता है, छोटा ट्रेडिंग का हफ्ता है। नॉर्मल 5 डे, डे, डेज होते हैं, नेक्स्ट वीक 4 डेज हैं क्योंकि 26 Jan को छुट्टी है। ठीक है, ये पहली बात हो गई। अब दूसरी बात ऐसी है कि थर्सडे को डेरिवेटिव एक्सपायरी है, ये दूसरी बात हो गई। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि ए-, एक तारीख को, फर्स्ट ऑफ फरवरी को के बाद वाले हफ्ते में इमीडिएट, यानी आठ दिन, आठ नौ दिन है कुछ, तो फर्स्ट ऑफ फरवरी को बजट आएगा। तो next week market budget expectations guess करने की कोशिश करेगा, उसके साथ क्वार्टरली अर्निंग्स पे प्राइस डिस्काउंटिंग होगा।
और जो भागे हुए स्टॉक्स हैं उनमें हमें एक कॉशियस ट्रेड देखने को मिलेगा, क्योंकि बड़ा इवेंट आने वाला है, तो उससे पहले कोई पोजीशंस लेने में जो भागे हुए स्टॉक्स हैं उनमें पोजीशंस हल्की रखेंगे लोग। तो इसलिए मुझे लगता है कि ये तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं नेक्स्ट वीक के लिए। तो 17,600 और 17,500 ये nifty के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट levels हैं। जब तक ये रिस्पेक्ट होते हैं चिंता वाली बात है नहीं, ये ब्रेक होते हैं तो ही व्यू चेंज होगा, उस केस में हम रिव्यू जरूर करें। साइड फिलहाल लिमिटेड है क्योंकि इवेंट्स हैं, तो मुझे लगता है कि इवेंट जिस तरीके से अनरोल हो जाता है उस पे अपसाइड की जो ऊपर की जो levels हैं वो डिसाइड होंगी। अभी तो मुझे लगता है कि 17,723 से लेके 17,790 तक ये जो पहली तीन levels हैं ये हमने वॉच करनी जरूरी है। ये तीन levels शायद ऊपर की तरफ प्ले में आ सकती हैं, नीचे की अगेन तीन levels हैं, तो ये levels पे ध्यान रखिए। एक बात जो मैं यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ वो है ग्लोबल मार्केट्स। यूएस में आज इन्फ्लेशन जो है वो 7% है। नाइनटीन नाइंटीज़ में जो हाईएस्ट इन्फ्लेशन यूएस में था वो था साढ़े पाँच टका, तो आज हम नाइनटीन एटीज़ की लेवल पे हैं। नॉर्मली वहाँ पे to, to and half percent का इन्फ्लेशन होता था, तो आज हम नाइनटीन एटीज़ की लेवल पे पहुँच चुके हैं वापस। तो इसका सीधा मतलब क्या है, अगर इन्फ्लेशन ऊपर है तो इसका मतलब है इंटरेस्ट रेट्स भी ऊपर जाएँगे। इंटरेस्ट रेट्स अगर ऊपर जाते हैं तो जो इतने सालों में हमें यूएस मार्केट में जो एक तेजी या अपट्रेंड देखने को मिला वो प्रॉब्लम में आ सकता है, क्योंकि पैसा स्टॉक मार्केट से अगर इंटरेस्ट रेट्स बढ़ना शुरू होते हैं तो पैसा जो है वो स्टॉक मार्केट से इंटरेस्ट रेट इंस्ट्रूमेंट्स में जाना शुरू होगा। तो ये भी एक कॉशन वाली बात है। मुझे लगता है बजट हमारे मार्केट के लिए अगला अगर बड़ा कुछ ट्रिगर होगा तो वो बजट होगा। बजट में अगर कुछ आएगा, बजट में ऐसा कुछ होगा कि जो मार्केट को फिर से एक बार फ्यूल कर पाए, तो हमें आगे का एक ऊपर वाला ट्रेंड जरूर देखने को मिल सकता है। लेकिन तब तक थोड़ा सा कॉशन रखना बहुत जरूरी है। मेरे पीछे आपको bank nifty का चार्ट दिखेगा, ये नियर, नियर मंथ फ्यूचर का चार्ट है। आ, देखिए, आ, bank nifty भी करेक्शन मोड में है, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन, आ, जो सारी कैंडल्स यहाँ पे बन रही है, यानी ये अगर आप पूरा करेक्शन का पीरियड देखो तो यहाँ पे जो कैंडल्स बन रही है ये सारी कैंडल्स इनडिसीजन वाली कैंडल्स हैं। तो अभी जो डिक्टेट हो रहा है ट्रेंड वो इंडिविजुअल स्टॉक्स की जो रिजल्ट अनाउंसमेंट्स हो रही हैं उसके बेसिस पे हो रहा है और इसी तरीके का ट्रेंड कंटिन्यू भी होगा। तो नेक्स्ट वीक ये भी इसी तरीके का एक ट्रेड हमें दिखाने वाला है। Levels कौन सी वॉच करनी है तो नीचे में तीन सपोर्ट्स हैं, ऊपर में तीन रेजिस्टेंस भी हैं। मुझे लगता है कि ये levels के बीच में ही बना रहेगा, चॉपीनेस बना रहेगा, इसलिए इंडेक्स ट्रेड में लो प्रोफाइल रखें, ये दोनों तरफ हिलने वाला है। तो ऐसे समय में नहीं कुछ किया तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। सिर्फ स्पेसिफिक व्यू रखिए। अभी फिलहाल बैंकिंग स्टॉक्स भी कंसोलिडेशन में हैं, तो उनमें भी कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग ऐसा जैसे कुछ दिख नहीं रहा है, तो ये पीरियड जाने दे। मुझे लगता है next week low profile hold करना जरूरी है, स्क्रिप्ट स्पेसिफिक व्यू रखना ही है, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन लो प्रोफाइल रखिए नेक्स्ट वीक के लिए। बजट के बाद मुझे लगता है कि मार्केट में फिर से हमें एक्शन देखने को मिल सकता है। मेरे पीछे आपको Reliance Industries का चार्ट दिखेगा, ये वीकली चार्ट है। लॉन्ग टर्म चार्ट पे हम एनालिसिस करने वाले, वीकली और मंथली दोनों चार्ट देखेंगे। चलिए इसको मंथली कर देता हूँ। ये देखिए मंथली मैंने कर दिया। अब ये अगर आप चार्ट देखो तो आपको एक चीज़ जो समझ में आएगी इमीडिएट, वो है कि ये एक तो पहली बात तो ट्वेंटी ट्वेंटी में हमने एक में एक अप ट्रेंड देखा। ये देखिए ये वाला जो अप ट्रेंड है ये हमने देखा। इस अप ट्रेंड के बाद ये स्टॉक एक कंसोलिडेशन से गुजरा। ये पूरा जो एक साल का जो पीरियड था उसमें स्टॉक ने कंसोलिडेट किया, एक नैरोइंग कंसोलिडेशन काइंड ऑफ इसमें आपको दिखेगा। के बाद हमें ऊपर का ये यहाँ पे एक ब्रेकआउट मिला, ये वाला जो कैंडल है वो। तो अब ये वाला जो है, ये वाला जो कैंडल यहाँ पे आपको दिख रहा है सफ़ेद, ये हमें ऊपर ब्रेकआउट मिल गया। तो ये जो ब्लैक कलर की मैंने हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ पे प्लॉट कर दी है, ये नीचे की सपोर्ट और ऊपर की रेजिस्टेंस वाली लाइंस बनती है। अब ये जो कैंडल है सितंबर 21 का, यहाँ पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया ऊपर में और ऊपर चला। तो बेसिकली लॉन्ग टर्म चार्ट जब मैं ये देखता हूँ तो ये मुझे एक बुलिश इंडिकेशन देता है। इसका प्राइस टारगेट कितना होगा इस फॉर्मेशन का, इसका ये प्रिसिशन असिस्ट में भी है, यानी आप सितंबर का थर्टीएथ सितंबर का जो है प्रिसिशन असिस्ट अगर चेक करते हैं तो वहाँ पे आपको इसमें पूरा डिटेल एनालिसिस मिल जाएगा। ये देखिए अप्रॉक्स।
तो इसका टारगेट करीबन बनता है। अब ये लॉन्ग टर्म चार्ट है, 3480 के आसपास, 3480 के आसपास इसका टारगेट बनता है, लॉन्ग टर्म टारगेट। और कितने दिन में अगर अचीव होना है वो अगर देखते हैं तो नहीं, यानी ये हमको कहता है कि 6 से 7 महीनों में ये टारगेट अचीव होगा। अब ब्रेकआउट होने के बाद पिछले अगर 4 महीनों का पीरियड देखते हैं तो 4 महीनों में ये स्टॉक एक कंसोलिडेशन से गुजरा है। ये जो लेटेस्ट वाले यहाँ पे जो 4 महीने आपको दिख जाएंगे ये कंसोलिडेशन वाले पीरियड्स हैं। अब इस दौरान इस स्टॉक ने अगर ये कंसोलिडेशन अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको एक चीज़ जो अच्छी पॉजिटिव जो नोटिस होगी, ये मैं इसलिए मैंने बड़ा कर दिया, यानी मैं आपको ये levels दिखा पाऊँ कि जो सारी जो ट्रेंड लाइंस और हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ पे मैंने प्लॉट कर दी हैं 2236, 2370 और ये नीचे की तरफ ये एक लेवल है 2200 का। तो 2200 से लेके 23, 2200 से लेके 2370 इस तरीके का इस स्टॉक में ये एक सपोर्ट बैंड बनता है और पिछले 4 महीनों से ये सपोर्ट बैंड, ये स्टॉक इस सपोर्ट बैंड को रिस्पेक्ट भी कर रहा है, ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, अब जब तक ये स्टॉक इस लेवल को रिस्पेक्ट करता है और जब तक इसके ऊपर बना रहता है तब तक ये जो फॉर्मेशन है जिसका सितंबर 21 में हमें ब्रेकआउट मिला, वो फॉर्मेशन अभी भी इंटैक्ट है। अब क्या है कि बढ़ चुका है इसलिए ये कंसोलिडेशन से गुजर रहा है, तो उसमें कुछ बुरी वाली बात है नहीं। तो अगले कुछ महीनों में हमें ये स्टॉक ऊपर जाते हुए दिखेगा। इसका ये जो बुलिश व्यू है इसका स्टॉप लॉस कहाँ पे होना चाहिए, तो 2200 के नीचे इसका स्टॉप लॉस होना चाहिए। तो 2190 इसका इस लॉन्ग वाले ट्रेड का स्टॉप लॉस होगा। इन्वेस्टमेंट वाला ट्रेड ध्यान रखिए, एक दिन में या एक हफ्ते में नहीं होने वाला है, अगले कुछ महीनों में होने वाला है। तो ये levels पे एक्यूमुलेट कर सकते हैं, 2190 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। और जब ये ऊपर के जो ये रेजिस्टेंसेस है, शॉर्ट टर्म में जो रेजिस्टेंसेस बने हैं 2550 से लेके ये वाला जो है 2751 का, ये ब्रेक करके जब ये ऊपर चलेगा तब ये 3400, 3480 की levels के लिए ऊपर की तरफ एम करेगा। समझ में आ रहा है? तो ये व्यू जो है ये बुलिश है और ये व्यू कब तक इंटैक्ट होगा, जब तक ये नीचे की जो ये मैंने यहाँ पे लेवल जो लिखे है 2200 और 2370 का जो सपोर्ट लेवल है, ये जब तक ये स्टॉक रिस्पेक्ट करता है तब तक ये व्यू बुलिश इंटैक्ट रहेगा। स्टॉप लॉस क्या है 2190 का।
और पीरियड है लॉन्ग टर्म, यानी इन्वेस्टमेंट में अगर आपका इंटरेस्ट हो तो ये स्टॉक आपके इंटरेस्ट का होना ज़रूरी है। डिटेल एनालिसिस इसका आपको ऊपर में प्रिसिशन असिस्ट में मिल जाएगा। थर्टीएथ सितंबर 21 की डेट पे का डिटेल एनालिसिस पोस्टेड है। आपको अगर मेरी तरफ से अपडेट्स आते नहीं है तो इसका मतलब है आप मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम के मेंबर नहीं हो। अगर ना हो तो नीचे मेरा नंबर दिया है, इस नंबर पे आपका इंटरेस्ट मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, टीम आपके कांटेक्ट में आ जाएगी, आपको तुरंत एनरोल करा लेगी, आपको सीधे मेरे तरफ से अपडेट्स मिलेंगे। अगर मेरा अपडेट नहीं आता है तो इसका मतलब है लो प्रोफाइल रखना है। जो कुछ जब भी इंटरेस्टिंग होगा तब उसी समय पे आपको मेरी तरफ से अपडेट मिलेगी। Opportunities do not have a habit of sending an SMS, लेकिन अगर आप मेरे ब्रॉडकास्ट में हैं, अगर आप मेरे मेंटरशिप प्रोग्राम के मेंबर हैं, तो अपॉर्चुनिटी बनने से पहले मेरे तरफ से आपको अपडेट मिले। ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पता चले मार्केट पे क्या व्यू बनता है और किस तरीके से एनालिसिस होता है, रिलायंस पे किस तरीके से अपॉर्चुनिटी बन रही है, ये भी उन्हें पता चले। वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला, जो मैं सारी आइडियाज़ और वीडियोस में जो बातें शेयर करता हूँ उससे आपको क्या सीखने को मिलता है, इस वीडियो के कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइए। सबसे इम्पॉर्टेंट, मास्क पहनिए और ख़ुद को और ख़ुद के परिवार को सेफ रखिए। आपने मुझे इस वीडियो में ज्वाइन किया इसलिए आपका धन्यवाद। आपका Mandar Jamsandekar.